नमस्कार, मैं शंभू कुमार सिंह और आप देख रहे हैं National Dastak. इस देश में आज सबसे ज़्यादा राजनीति जो होती है वो शेड्यूल कास्ट, शेड्यूल ट्राइब, पिछड़े समाज को लेकर होती है। नया कानून आ रहा है मध्य प्रदेश में या bjp शासित राज्यों में या bjp को जिससे फ़ायदा होता है उसको बोलते हैं lovejihaad. सोचिए किस तरह से हिंदू मुस्लिम करने की कोशिश होती है। इसी दौरान tina dabi जो कि शेड्यूल कास्ट से हैं, IAS topper थी, उन्होंने एक मुस्लिम आईएएस से शादी की थी और दोनों ने म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग पर तलाक के लिए अर्जी दी है। इस बात ने और lovejihaad के नारों को बुलंद कर दिया है। मैं बताऊंगा tina dabi और अतहर के बीच आ, आ, दोनों क्यों अलग हो रहे हैं, इसकी भी वजह बताऊंगा, आ, कैसे अलग हो रहे हैं इसकी वजह बताऊंगा। लेकिन उससे पहले कुछ bjp के कैरेक्टर और इस देश में जातिवादी मनुवाद के कैरेक्टर पर आते हैं। जो लोग इसको lovejihaad कह रहे हैं और जो लोग मुस्लिम लड़का हो लड़की अगर कोई गैर मुस्लिम हो तो उसको lovejihaad कहते हैं, उस पर आ रहा हूं। ये वो लोग हैं जो इससे पहले आंदोलन चला रहे थे कि मुस्लिम महिलाओं को अधिकार मिलेगा और तीन तलाक खत्म हो, उसको लेकर उन्होंने बिल बनाया। दरअसल ये भी एक कोशिश थी कि मुसलमानों को कट्टर घोषित किया जाए और मुसलमानों का भय दिखाकर S C S T O B C minority को हिंदू बनाकर उनका वोट लिया जाए। ये वही लोग हैं जो रिजर्वेशन का विरोध करते हैं, ये वही लोग हैं जो आपके अधिकारों का विरोध करते हैं और वर्ण व्यवस्था के हिसाब से आपको शूद्र और अछूत मानते हैं। संविधान के हिसाब से ये S C S T O B C minority के जो अधिकार हैं उसके खिलाफ हैं और ये वही लोग हैं जो संविधान को नहीं मानते हैं। lovejihaad पर ही बात करूंगा, लेकिन पहले मोटा मोटी बात कर लीजिए। इस देश में bjp आरएसएस की जो पूरी राजनीति है, या ये कहिए कि जनरल कैटेगरी के लोगों की जो पूरी राजनीति है, वो धर्म के आसपास घूमती है। धर्म से उनको फायदा है, उनको एक एकजुटता मिलती है, उनको वोट मिलता है। लेकिन वही जब आप जाति की बात करेंगे तब जाकर आपका नुकसान होता है। लेकिन जब वही कैटेगरी की बात करेंगे, संविधान की बात करेंगे, तो जाति की बात करने वाले और धर्म की बात करने वाले अपने घरों में घुस जाते हैं, अपने बिल में घुस जाते हैं। जो लोग आज आज tina dabi को लेकर दलितों की चिंता सता रही कि ये भी lovejihaad है, उनसे पूछिए कि जब कोई schedule caste, schedule tribe, OBC का लड़का किसी जनरल कैटेगरी की लड़की से शादी कर लेती है तब क्यों उसकी हत्या कर देते हो? ये ऑनर किलिंग क्या है? तब lovejihaad का, तब उसको क्या जाति जिहाद नहीं कहा जाए? जब आप हमारे आरक्षण का विरोध करते हैं तो क्या मैं उसको धर्म जिहाद ना कहूं, जाति जिहाद ना कहूं? हमारे पास जमीनें नहीं है, हमारे पास नौकरियां नहीं हैं, हम गरीब हैं, लाचार हैं, बेबस हैं, हम सब्जी का ठेला लगाते हैं, हम आपकी नौकरी करते हैं, चाकरी करते हैं, बैल ढोते हैं। मैं मैं ओम प्रकाश वाल्मीकि के शब्द में कहूं तो खेत तुम्हारा, हल तुम्हारा, बैल तुम्हारा, अनाज तुम्हारा, कुआं तुम्हारा, पानी तुम्हारा, हमारा क्या है? तुम जो मुझे आज आज tina dabi के बहाने lovejihaad का जो जो दलितों के हितैषी बन रहे हैं उनसे पूछिए कि ऑनर किलिंग क्या है, जाति के नाम पर कौन अपनी शेड्यूल कास्ट, शेड्यूल ट्राइब, पिछड़ी जाति के लोग की हत्या करता है और किसने इस देश में जातिवाद बोया है। मैं फिर कह रहा हूं, डॉक्टर अंबेडकर ने कहा है हिंदू मैरिज कोड में कि शादी कोई सात जन्मों का बंधन नहीं है, एक कॉन्ट्रैक्ट है, म्यूचुअल कॉन्ट्रैक्ट है, ये एक लीगल कॉन्ट्रैक्ट है। आप आप एक दूसरे के साथ तभी तक रहिए जब कोई एक दूसरा आपको सम्मान करता हो, आपको अधिकार देता हो। इस देश में संस्कृति के नाम पर पांच पांच शादियां करना, हजारों शादियां करना, राजा हजारों रानियां रखते थे, जो बीच का दौर है 2000 साल का, चाहे वो मुगल राजा हो चाहे वो राजपूत राजा हो। इस देश में बुद्ध के समय सम्राट अशोक हों, वो पंचशील का सिद्धांत फॉलो करते थे। इस देश में चंद्रगुप्त मौर्य को देखिए, वो पंचशील का सिद्धांत फॉलो करते थे। घनानंद हो, पंचशील का सिद्धांत फॉलो करते थे। जितने नागवंश के राजा हुए पंचशील का सिद्धांत फॉलो करते थे और वो चरित्रवान होते थे। उसके बाद जब बृहद्रथ मौर्य की हत्या होती है और उसके बाद जब पुष्यमित्र राजा बनते हैं, उसके बाद से आपको कुछ छुपा हुआ नहीं है किस तरह से राजपूत राजाओं ने, ब्राह्मण राजाओं ने कई कई शादियां की। उसके बाद अंग्रेजों के दौर में भी आप सोचिए किस तरह की सामाजिक कुरीतियां थी, चाहे वो बाल विवाह हो, चाहे वो बाल गंगाधर तिलक तो बाल विवाह के पक्षधर थे, चाहे वो सती प्रथा हो, चाहे वो महिलाओं का उत्पीड़न हो, पांच पांच शादी कर देते थे। इन तमाम बुराइयों को दूर करते हुए बाबा साहब ने महिलाओं को अधिकार देना तय किया और हिंदू कोड बिल लेकर आया और उसमें साफ लिखा था कि आप बिना पहली पत्नी को तलाक दिए हुए, कानूनी तरीके से उसको अधिकार दिए हुए आप दूसरी शादी नहीं कर सकते हैं। आप सोचिए, अगर वर्ण व्यवस्था के हिसाब से, मनुस्मृति के हिसाब से, मनुस्मृति में है कि ढोल पशु शूद्र गवार नारी, तुलसीदास कहते हैं, अगर आज tina dabi आईएएस नहीं होती तो क्या वो तलाक लेके अपने पैरों पर खड़ी होती? कोई महिला किसी मर्द का गुलाम कब होती है? जब उनके पास कोई साधन नहीं होता है, उनका अपना घर नहीं होता है, उनके पास जमीन नहीं होती है। जैसे इस देश में S C S T O B C minority के पास जमीन नहीं है, घर नहीं है, व्यापार नहीं है, बिजनेस नहीं है, इस देश की महिलाओं के पास भी अपना घर नहीं है, चाहे वो किसी जाति की हों। अगर S C S T O B C minority की महिलाएं हैं तो उनका दोहरा शोषण होता है, अगर जनरल कैटेगरी की महिलाएं हैं तो उनके घर में उनका शोषण होता है। तो महिलाओं को जब तक अपना घर ना हो, नौकरी ना हो, उनका अपना जमीन ना हो, बिजनेस ना हो, तब तक उनको किसी न किसी पर आश्रित रहना होता है। tina dabi शुक्रिया, ज्योतिबा फुले, फातिमा शेख शुक्रिया, सावित्रीबाई फुले आपने स्कूल खोला, महिलाएं पढ़ लिख के आज एसपी, डीएम, कलेक्टर, सीएम बन रही हैं और tina dabi ने अपनी मर्जी से तलाक लेने का फैसला किया है। इसलिए बाबा साहब ने कहा था कि शादी कोई सात जन्मों का बंधन नहीं है, ये कॉन्ट्रैक्ट है। मोहन भागवत का एक बयान याद आ रहा है, उन्होंने कहा था कि जैसे जैसे पढ़ता लिखता जा रहा है समाज, परिवार टूटता जा रहा है। उनका ध्येय ये था, परिवार का मतलब होता है कि पत्नी अत्याचार सहे, बेटी अत्याचार सहे, बहन अत्याचार सहे।
ये रिसर्च है कि महिलाओं का सबसे ज़्यादा उत्पीड़न पिता के रूप में, पति के रूप में और भाई के रूप में अपने घर से शुरू होता है। ये सबसे बड़ा सत्य है कि इस देश में महिलाओं का सबसे ज़्यादा मानसिक उत्पीड़न, शारीरिक उत्पीड़न पहले अपने घरों में ही शुरू होता है। tina dabi जैसी आपकी बहन बेटी, मेरी बहन बेटी होंगी तो वो अपने अधिकार के प्रति सचेत होंगी और उनका पति क्या, पिता क्या, भाई क्या, दुनिया का कोई शख्स उनका शोषण नहीं कर सकेगा। तो इसका lovejihaad से कोई लेना देना नहीं है। lovejihaad एक राजनीतिक शगुफा है जो आपको भड़काता है मुसलमानों के खिलाफ। जैसे वो मुसलमानों को कट्टर कहते हैं, जैसे वो तीन तलाक को कट्टर कहते हैं। दरअसल मैं साफ साफ कहता हूं कि इस देश का S C S T O B C जो पीड़ित है, जो उसकी दयनीय स्थिति है, जो उसको अशिक्षा अशिक्षित रखा गया, उसके पास जमीन नहीं है, संपत्ति नहीं है, उसकी सबसे बड़ी वजह मनुवाद, जातिवाद और ब्राह्मणवाद है, क्योंकि उसके घर जिसने चोरी किया उससे ही हिसाब मांगा जाएगा। मैं इसलिए बार बार कहता हूं, इस देश के संविधान में सबको अधिकार है कि वो किसी भी धर्म को मान सकता है और ये भी अधिकार है कि अगर कहीं कोई कर्मकांड है, कहीं कोई कहीं कोई शोषण है तो उसके खिलाफ बात करेंगे। जिनका जो मजहब है उनको जो सही लगता है, गलत लगता है वो करें, लेकिन संविधान सबसे ऊपर है। और ये जो lovejihaad के नारे दे रहे हैं लोग, ट्रिपल तलाक के खिलाफ जो अभियान चलाते हैं, कभी भी संविधान को मानने वाले लोग नहीं हैं। तो इसलिए मैं दलित समाज से, पिछड़े समाज से, अकलियत के समाज से और तमाम उन प्रोग्रेसिव लोगों से अपील करता हूं कि इस तरह के लोगों का विरोध करें जो आज कह रहे हैं कि ये tina dabi और, और अतहर की divorce lovejihaad का नतीजा है। उनसे पूछिए कि जाति के नाम पर हत्याएं तुम करते हो और lovejihaad. इस देश की महिलाएं इतनी सशक्त होनी चाहिए कि वो अपने अधिकार और सम्मान के साथ ही पुरुषों के साथ रहें। अगर उनको महसूस हो कि वो ठीक नहीं है, उनके साथ अच्छा व्यवहार नहीं कर रहा है, तो वो उनसे अलग हो जाए, लेकिन इसके लिए उनको अपने पैरों पर खड़ा रहना पड़ेगा। उनकी सामाजिक स्थिति, राजनीतिक स्थिति, आर्थिक स्थिति अच्छी होनी चाहिए जो tina dabi को है, और वो लोग दोनों मर्जी से अलग हो रहे हैं, वो संविधान को मानने वाले लोग हैं। इसलिए कोई इमोशनल ना हो, कोई इस तरह के बहकावे में ना आए, क्योंकि lovejihaad के नाम पर अब लगातार दलितों को मुसलमानों से लड़ाने की कोशिश हो रही है। S C S T O B C minority, चाहे वो सिख हो, चाहे क्रिश्चियन हो, चाहे जैन हो, चाहे मुसलमान हो, इस देश में हमारा दर्द का रिश्ता है। सिख दंगा में भी लाठी चलवाने वाला वही जातिवादी मनुवादी थे, गोधरा दंगा भी जातिवादी मनुवादी करते हैं, और S C S T O B C पर रोज अत्याचार जातिवादी मनुवादी ही करते हैं। आपके बच्चे का नंबर काट लेते हैं, आपको इंटरव्यू नहीं देते हैं, मेवालाल जैसे को इस्तीफा देने के लिए मजबूर करते हैं। इसलिए मैं कह रहा हूँ S C S T O B C minority को एकजुट होना पड़ेगा और संविधान बचाना पड़ेगा, नहीं तो ये तरह तरह के प्रोपगेंडा करके धर्म के नाम पर आपको बांटते रहेंगे। जाति के नाम पर इन्होंने पहले ही बांट रखा है और अब ये हिंदू मुस्लिम के नाम पर आपको बांट कर राजनीतिक रोटी सेक रहे हैं। इसलिए tina dabi और अतहर का जो पूरा मामला है वो उनका निजी मामला है, वो दोनों स्वतंत्र है। इस देश में स्वतंत्रता है, कोई भी किसी के साथ लीगल तरीके से रह सकता है, किसी भी जाति, किसी भी धर्म, किसी भी मजहब में मर्जी से शादी कर सकता है। लेकिन bjp आरएसएस ऐसा नहीं चाहती है, क्योंकि उनको पता है कि उन्हें मनुस्मृति लागू करना है, जहां रक्त की शुद्धता है। जो आज lovejihaad हिंदू मुस्लिम शादी का विरोध कर रहे हैं, यही लोग जाति के नाम पर भी शादी का विरोध करते हैं। आपको तय करना है कि आपको संविधान के हिसाब से चलना है या मनुवाद के हिसाब से चलना है। मैं बहुजनों से अपील करता हूं कि इस वीडियो पर गंभीरता से सोचें और अपनी राय जरूर दें। शुक्रिया।
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो नेशनल दस्तक को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। National Dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।